केरल के मशहूर Youtuber Sreekanth Vettiyar ने अपनी ही फैन के साथ दो बार रेप किया और फिर उसे चकमा देकर फरार हो गया। शिकायत में पीड़िता का कहना है कि उसके साथ एक बार कोच्चि में और दूसरी बार एक अपार्टमेंट में रेप किया गया। शिकायत में पीड़िता ने यह भी कहा कि श्रीकांत महिला सशक्तिकरण और पॉलिटिकल करेक्टनेस जैसे मुद्दों पर अपनी आवाज़ उठाता था और यही सब देखकर वो उसकी फैन बन गई। श्रीकांत वेटियार एक फेमस यूट्यूबर है जो अपनी स्पूफ वीडियो के लिए जाना जाता है। उसकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि उसके यूट्यूब पर ढाई लाख से ज़्यादा और इंस्टाग्राम पर एक लाख से ज़्यादा फॉलोअर हैं। महिला के मुताबिक श्रीकांत ने उसे अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाया और उसके बाद पहले फ्लैट पर और बाद में कोच्चि शहर के एक होटल में उसका यौन उत्पीड़न किया। महिला का एक आठ साल का बेटा भी है। पुलिस में शिकायत होने के बाद से श्रीकांत फरार हो गया है। पुलिस उसकी तलाश में खाके छान रही है, लेकिन ये पहला मामला नहीं है जिसमें श्रीकांत इतनी बुरी तरह से फंसा है। इससे पहले भी दो लड़कियों ने उस पर मीटू के तहत आरोप लगाए थे, लेकिन तब पुलिस ने उसके खिलाफ कोई सख्त एक्शन नहीं लिया। अगर तब शायद सख्त कार्रवाई की जाती तो आज इस महिला की इज्जत लुटने से बच जाती। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय, हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।